हाई एव्रीवन और गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग के साथ मेरी दिन की सुरुआ तो हो गई है और मैं थाराइट पे वीडियो बना रही हूं कि जो मैं रूटीन एक्सराइज करती हूं और मेरे बालों में आप देख सकते हो किता सारा ओयल लगा है उस पे एक्स्ट्र के लिए बहुत सारी एक्सराइज हैं तो मैं स्टार्टिंग में थोड़ा सा ही बताया है कि आप किस तरह से अपने वाड़ी को वार्म उप कर सकते हो वार्म उप करने के बाद ये थाराइट के आप एक्सराइज सुरू करिए तरह से उप सारा ओया उताया हैं तरह स्टारी एक्सराइज सुरू करते हैं तरह से लगाउप नवाट बहुतिस्टाइज सुरू को वार्म उप किस तरहा है उपक्सराइज सारा में झाल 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 आवास को अपनी रूटीन एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगी और अब हम गली की एक्सरसाइज करेंगे तो गली के लिए जो मैं डेली हो तो बहुत सालों से करती या रही है मुझे लिए एक एकसराइज बहुत अची लगती है और राउं नेक में आप छो लेफ्ट तो राइट राइट टो लेफ्ट जिद्नी बार आप करना चाहों कर सब्सक्राइब अपर आप आप करना ही चाहेब पर आप मेरा आप नेक की सेकेंड एकसराइज और जितना उपर आप लेजा सक्यों स्टेच करो इसको नेक को और उपर लेफ्ट को देर बोल्ट करिए और अपनी ठुटी को अपने हर्च कराना ही आप चाहे तो आप के खोल सकते हो बन कर सकते हैं या आप की उपर डिपेंड है कि आप आप के खोल की करना जाओ और सास अपनी लेते रहे एजिए जैस अपनी रहते रहे हो और शास को नहीं रोगना है सास आप लेते रहे हुँआ एक्सरसाइज आभ 5-10 बर करिए फिर तिसरी जो कर लेगी एक्सरसाइज है एक हाश से अपनी इस और को हैंड़ कीजिए और दूसरे से इसको स्ट्रेच कीजिए कुछ दिर गुकिए और फिर इस लेफ्ट हांस से इस होल्डर को होल्ड करिए फिर राइट हैंड से स्ट्रेप कुछ था राइट गले से रिलेटेड है तो गले की हम जितनी भी एक्सरसाइज कर रहे थे और मैं यह रूटीन में असी कि मैं एक्सरसाइज कर रही थी मुझे है टीक भता था कि मैं एक्सरसाइज गुल जानती हुँ यह मैंने देखा था विडियो में ही मÄं वह आपको बताती हुँ वह कौन सी एक्सरसाइज यह आप इस पोज में आ जाःठाना चाहो इस पोज में बैठ गुस Randi men आप जैसे भी कंफर्टेबल हो, आप बैटो, हैंड को ऐसे लेफ पर रखिए और अपनी टंग को बाहर निकाल लिए और एक आवाज जैसे सेर तहाडता है, वैसे आवाज आपको निकाल लिए तो बस मैं कोई गले की एक्साइज जानती थी और लेकिन वह मैंने बहुत रेयर गले के लिए और जो मैं करती हूँ, वह मैं आपको रिखा रही हूँ कि मैं गले के मोचली यही एक्साइज करती थी, और गले के लिए यह एक्साइज हो गई, आप स्ट्रेचिंग देन यह देन गे जिससे मुझे थायरायड में फळाद पढ़ा है, वह मैं एक्साइज दिखा रही हूँ, ना कि जो जो थायरायड की बहुत सारे वीडियो exercise की पढ़ती है, वह मैं नकल मार के नहीं बना रही हूँ, जो मैंने अपने रूटीन में किया, मैं भही दिखा रही हूँ हाई अब्रीबन और जो हम योगा एक्सरसाइज करेंगे थाराइट के लिए तो कुछ मैं एक्सरसाइज कर चुके हूँ कुछ एक्सरसाइज जो बाखी रगेंगी तो मैं कर रही हूँ तो फर्स्ट आप प्लेक्स ऐसे कर जाएगे अपनी हाथ को यहां में रखिए और बादी को स्ट्रेच करिए और अपने नेक को इपर करके कोशिश करीजिए जितना ओंपर देख सकते हैं और बादी को थी में जमीन से प्रच करिए खिंगको बादी कर कर दाएब ने प्रच जमीन डे जम से घर्च कर दो में जमीने प्रच कर दो करेण बॉड विलूऑ और ये exercise जो है, 5 times करेंगे, कम से कम, और 10 times भी कर सकते हैं, 5-10 करेंगे. Then, अथनी 1 legs को, and second legs को अपने हां से hold करेंगे, और भी, नेक को उपर जितना उठा सकते हैं. उपर देखिए कि कोसिस करेंगे, hold करेंगे, और सांस लेते रहेंगे. तो रिलाक्स देखिए, देखिए, फिर रिलाक्स, दीमे, दीमे. फिर येजली, जितनी इजली कर सकते हैं, स्टार्टिंग में नहीं हो पारा, तो कोई बात नहीं, दीमे, दीमे, करेंगे, उपो जाएगा. और के भी एक्सरसाइज 5-10 ताइम्स कर रहे हैं, स्टार्टिंग में आप 2 ताइम्स ही करेंगे, क्यादा नहीं कर पा रहे हैं, और फिर धीमे, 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 खुटके आपके बात नहीं, और फिर दोरों हाग को उपर ले जाएगे, और अपनी बोड़ी को, और न लेक्स से उपर टेखनी की कोसिज करेंगे, तो स्ट्रेच करेंगे अपने नेप को, फिर इची करेंगे बोड़ी को, और सास लेते ही रहेंगे, और आराम की मुद्रा में हम लेट जाएगे, दोनों लेक्स को सीधा करेंगे, और हाथ को जमीन से टच करेंगे, और लेक्स को दीरे दीरे ऊपर उठाएंगे और कमर को होल्ड करेंगे और नीचे जमीन को टच करने की खोसिस करेंगे अगर आप नहीं टच कर पा रहे हैं तो कोई बात ने और कुछ देर होल्ड करेंगे hold करने के बाद अपने legs को धीरे धीरे नीचे जमीन से touch करेंगे और हाथ को जमीन से touch करेंगे ताकि नीचे लाने में असानी होती है इस मुद्रा को हम सर्वांग आसन कहते हैं और सर्वांग आसन में अगर आप पुरा नहीं जमीन touch कर पारें तो हाफ legs की लिए exercise कर सकते हैं और सेम ऐसे ही अपने legs को ऊपर खरेंगे दीरे दीरे और करने के बाद थोड़ी देर hold करेंगे और फिर अपने हाथ से कमर को hold करेंगे और फिर हाथ को जमीन पर touch करते हुए धीरे धीरे legs को नीचे चोड़ेंगे यह easy है अब खुटनों के बल बैट जाएंगे और खुटने को मोड करके आप खड़े हो जाएंगे और अब पीछे से अपने leg को wide करेंगे wide करने के बाद एक हाथ को whole circle करके और दूसरे हाथ को whole circle बनाएंगे और अपने दोलों पैरों के feet को touch करेंगे और कुछ देर hold करेंगे 3-5 minutes भी hold कर सकते हैं यह exercise करते समय अपने सास को लेते रही है चोड़ते रही है और यह exercise बहुत best है गले के लिए और आप 2-3 times कर सकते हैं जो कि मैं हमिसा करती हूँ यह सबसे best exercise जो मैं यह थारैट के exercise बता रही हूँ आपको वो मेरा daily exercise है इसमें कोई भी changes नहीं है तो आप इसको follow करिए 1-2 months आप follow करिए जरूर आपको जो है benefit मिलेगा जैसे मेरा थारैट हमेशा के लिए खतम हो गया है जरूर आपका भी खतम होगा और मेरे diet routine को भी follow कीजिए प्लस मेरी exercise को भी follow कीजिए तो उसे आपको काफी परक पड़ेगा और best result जरूर मिलेगा best result के लिए आपका confidence level हाई होना चाहिए जो भी मैंने बताया है वो आप उसको follow करो तब ही होगा फिर आप ये मत मोलना है कि आपका थारैट कैसे खतम गया तो हाई खतम करने के लिए आपका self confidence बहुत जरूरी है ये वीडियो पसंदर के लाइक तो और से तो बनता है और मैं breakfast में सिर्फ आज पपीता खाऊंगे और एक हल